हेलो फ्रेंड, नीटिंग डिज़ाइन में ये देखिए बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे से मैंने फ्लावर बनाए हैं। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है। आप इसे किसी भी स्वेटर पे, जैकेट पे, कार्डिगन पे बनाइए, कैप पे बनाइए, कहीं भी इस डिज़ाइन को आप बना सकते हैं। और इसी डिज़ाइन को बार बार रिपीट करते हुए आप पूरे स्वेटर में भी बना सकते हैं। और ये देखिए बैक साइड से हमारी डिज़ाइन ये इस तरह से दिख रही है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही आसान डिज़ाइन। तो आइए आज के वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें एट एट के मल्टीपल फंदे चाहिए, आठ आठ के मल्टीपल फंदे प्लस वन कर देंगे तो ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। और यहाँ पे हमने एट के multiple forty plus one, total forty one फंदों में मैं ये आपको डिज़ाइन बना करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो, जिसमें हमारा बेस कलर जो भी आप लेते हैं उससे बनाएंगे। यहाँ पे क्रीम है तो ये वन टू थ्री फोर फंदे क्रीम के, और अब यहाँ पे हमारा दूसरा कलर आएगा। ये हमने ग्रीन कलर लिया है तो वन हम ग्रीन से करेंगे और फिर क्रीम कलर से one two three four five six seven हमारे क्रीम से। अब हम वन ग्रीन सेवन ग्रीन पूरी रो में बनाएंगे। ये देखिए फिर रिपीट करते हैं। वन हमारा green, one two three four five six seven फंदे क्रीम और फिर हम वन हमारा ग्रीन। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए पूरी रो को बनाना है। ये देखिए वन ग्रीन सेवन ग्रीन करते हुए लास्ट में हमारा फोर फंदे क्रीम के रहेंगे। और ये हमारी रो नंबर टू, जिसमें वन टू फंदे स्टार्टिंग में हमारे क्रीम से रहेंगे और इसके बाद one two three four five फंदे ग्रीन, वन टू थ्री हमारे क्रीम से। अब हम फाइव फंदे ग्रीन थ्री फंदे क्रीम के पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे और रिपीट करते हैं ये ऐसे, ये one two three four five हमारे ग्रीन से, वन टू थ्री फंदे cream, one two three four five green, वन, टू, थ्री फंदे क्रीम। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए अब हम पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए, जब हम रो के लास्ट में आएंगे तो सिर्फ टू फंदे ही हमारे क्रीम कलर के रहेंगे। और ये हमारी रो नंबर थ्री है, इसमें क्रीम कलर के फंदों को हमें क्रीम से ही बनाना है। ये वन, टू फंदे क्रीम। आप यहाँ पे देखिए, वन ग्रीन, वन हमारा cream, one green, one cream, फिर इस ग्रीन को ग्रीन से करेंगे। तो ये वन, टू, थ्री, तीन बार एक एक फंदे हमारे ग्रीन कलर से आए और इस थ्री फंदे क्रीम को हम क्रीम से ही करेंगे। वन, टू, थ्री फंदे cream, one green, one cream, one green, one हमारा क्रीम, वन ग्रीन और ये थ्री फंदे क्रीम को क्रीम, वन, टू और एक थ्री। तो देखिए, इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हम पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए, जब हम इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए आएंगे तो लास्ट में सिर्फ टू फंदे ही हमारे क्रीम कलर से रहेंगे। और ये हमारी रो नंबर फोर, इसमें इस पहले वाले फंदे को हम क्रीम कलर से करेंगे। वन, टू फंदे ग्रीन, वन क्रीम, इस बीच वाले ग्रीन को वन ग्रीन करेंगे, वन क्रीम, वन, टू फंदे ग्रीन के। अब देखिए, ये आठ फंदे हो गए, एट फंदे, और इसे ही हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करना है। तो एक बार और रिपीट करते हैं। वन क्रीम, वन, टू फंदे green, one cream, one green, one cream, one, two हमारे ग्रीन से। फिर हमारी design रिपीट होगी। वन क्रीम, वन, टू फंदे ग्रीन, वन क्रीम, इस बीच वाले ग्रीन को वन ग्रीन से करेंगे, वन क्रीम, वन, टू फंदे ग्रीन। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हमें पूरी रो को बनाना है। देखिए, जब इन्हीं एट फंदों की डिज़ाइन को हम रिपीट करते आएंगे तो लास्ट में टू फंदे ग्रीन के बाद वन हमारा क्रीम कलर से रहेगा। और ये देखिए रो फाइव, जिसमें क्रीम कलर से वन, टू, थ्री हमारे क्रीम से हो गए और अब यहाँ पे हमारा रेड कलर आ जाएगा। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। तो ये वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three, four, five फंदे क्रीम के। अब हम थ्री फंदे रेड, फाइव क्रीम पूरी रो में बनाएंगे। ये देखिए मैं बना के दिखा रही हूँ। वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three, four, five हमारे क्रीम से, वन, टू, थ्री फंदे रेड। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए हम पूरी रो को बनाएंगे। और ये देखिए जब इन्हीं फंदों को हम रिपीट करते हुए आएंगे तो लास्ट के थ्री फंदे हमारे क्रीम कलर से रहेंगे। ये हमारी रो नंबर सिक्स, जिसमें शुरू में वन, टू हमारे क्रीम से, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव फंदे रेड, वन, टू, थ्री हमारे क्रीम से। तो स्टार्टिंग में सिर्फ दो फंदे रहेंगे, उसके बाद फाइव फंदे रेड, थ्री हमारे क्रीम, पूरी रो में हमें रिपीट करना है। ये one, two, three, four, five फंदे रेड, वन, टू, थ्री फंदे क्रीम, फिर one, two, three, four, five red, one, two, three फंदे क्रीम। तो देखिए इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएंगे। ये देखिए रो नंबर सिक्स तक हमारी डिज़ाइन बन गई। अब हम रो नंबर सेवन पे हैं, जो रो फाइव की तरह बनेगी। तो स्टार्टिंग में ये वन, टू, थ्री फंदे क्रीम के रहेंगे और बीच के अब थ्री फंदे हमारे रेड हो जाएंगे। वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three, four, five हमारे क्रीम से, वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three, four, five cream, one, two, three फंदे रेड। तो ये देखिए स्टार्टिंग में सिर्फ थ्री फंदे हैं, उसके बाद थ्री फंदे red, five cream, three red, five cream, पूरी रो हमारी बनेगी। ये हमारी रो नंबर एट, जिसमें वन, टू, थ्री, फोर फंदे क्रीम और इस बीच वाले रेड को वन हम रेड से करेंगे। और इसके बाद one, two, three, four, five, six, seven हमारे क्रीम से। अब हम वन फंदे रेड के और सेवन फंदे क्रीम के, इसे ही हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करना है। और ये थ्री फंदे जो रेड के थे उसके बीच वाला ये वन हमारा रेड कलर से बन रहा है। ये one, two, three, four, five, six, seven हमारे क्रीम और वन हम रेड से करेंगे। और ये देखिए, जब हम इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो लास्ट में वन रेड के बाद सिर्फ फोर फंदे ही हमारे क्रीम कलर से रहेंगे। ये देखिए, रो एट तक हमारी ये एक डिज़ाइन बन के तैयार हो गई है। और इसके बाद हम चार सिलाइयाँ प्लेन क्रीम कलर से बनेंगे और फिर रो नंबर वन से लेकर रो नंबर एट तक की डिज़ाइन को जब रिपीट करेंगे तो देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरह से बन के आएगी। ये देखिए, चार सिलाइयाँ क्रीम कलर से बनाने के बाद फिर मैंने इसी डिज़ाइन को रिपीट किया है। तो कितनी खूबसूरत और प्यारी सी हमारी ये डिज़ाइन बन के आई है। आप चाहिए तो इसे पूरे स्वेटर में बनाइए या फिर एक या दो लाइन बॉर्डर की तरफ भी बना सकते हैं। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.